अस्सलाम वालेकुम, हम कैम्ब्रिज O Levels Mathematics की कंप्लीट वीडियो सीरीज़ के साथ आपके सामने हाजिर हैं। इस सिलसिले में हम Audrey Simpson की बुक यूज़ कर रहे हैं और उसका Chapter 22 जो कि वेक्टर्स के मुतालिक है उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। आज हम उसके Exercise 22.4 देख रहे हैं। अच्छा, 22.4 में इन्होंने कुछ एक्टिविटी करवा के आपको रियलाइज़ करवाने की कोशिश की है कि वेक्टर्स किस तरह से इन्वॉल्व होते हैं ट्रांसफॉर्मेशन में। अच्छा जी, अब क्वेश्चन नंबर 1 में जो है ना इन्होंने क्या कहा है कि ये ए बी सी एक ट्रायंगल है, इसकी ए को ए डैश से मिला दीजिए, बी को बी डैश से मिला दीजिए, सी को सी डैश से मिला दीजिए। और ये लाइंस जो ब्लू कलर से मैंने मिला के दिखाई हैं यहाँ पे, इन लाइंस को बाइसेक्ट कीजिए, बी ए से ए डैश और सी से सी डैश वाली लाइन को। बाइसेक्ट करने का आपको तरीक़ा पता है कि कंपास खोलेंगे, उससे आप मार्क करेंगे आधे से ज़्यादा खोल के दोनों तरफ रख के, ऊपर और नीचे दोनों जगह, और एक लाइन बना देंगे जो उसके सेंटर से गुजर रही होगी। आपको पता है कि अगर ये किसी सर्कल की कॉर्ड है, ये लाइन की सर्कल की कॉर्ड है, ये वाली लाइन, तो उसको जो बाइसेक्ट करेगी वो लाजमी से 90 डिग्री पे होगी और वो उस जिस सर्कल की एक कॉर्ड होगी उस सर्कल के सेंटर से गुजर रही होगी कहीं ना कहीं आगे जाके। सिमिलरली इस लाइन को आप बाइसेक्ट कर लीजिए, ये कहीं यहाँ से बाइसेक्ट होगी प्रॉब्ली, और ये जाके जहाँ बाइसेक्ट होके पहुँचेगी ये कोई ये पॉइंट होगा। तो इनका कहना ये है कि आप ये महसूस कीजिए कि जब आप यहाँ पे सर्कल के, ये एक सर्कल का सेंटर बन रहा है, चूँकि ये, अ, बाइसेक्ट कर रही है इस कॉर्ड को और ये बाइसेक्ट कर रही है इस कॉर्ड को, तो यकीनन ये लाइंस जो बाइसेक्ट कर रही हैं ये जाके कहीं ना कहीं इन सर्कल्स के सेंटर को टच कर रही होंगी। जहाँ पे दोनों लाइनें मिल रही हैं वो इन दोनों सर्कल्स का कंबाइंड सेंटर है, ये बताना चाह रहे हैं। उसको टेस्ट करने के लिए आपसे कह रहे हैं कि आप इसको इतना खोलिए, ए तक, यहाँ से ए तक रख के खोलिए, और आप देखिए जब आप इसको मार्क करेंगे तो ये यहाँ मार्क होगी जाके यहाँ पे। इसका मतलब है कि दोनों पॉइंट्स को टच कर रही है, वाकई ट्रांसफॉर्म करवा रही है ए को ए डैश में। और फिर जब उसको इतना खोलेंगे, यहाँ पे रख के यहाँ तक खोलेंगे, तो ख़ुद ब खुद आप देखेंगे कि ये यहाँ पहुँच रही है, बीच में कहीं कट नहीं कर रही, बल्कि सी को सी डैश तक पहुँचा रही है। तो इसका मतलब है कि यही वो पॉइंट सेंटर का पॉइंट है जिसके अराउंड इसको ये ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। ठीक है, तो रोटेशन की ट्रांसफॉर्मेशन है, ज़ाहिर है रोटेशन हो रही है और 90 डिग्री से हो रही है। हम नॉर्मली इसको, आ, ट्रेसिंग पेपर से करते हैं, लेकिन उन्होंने ये एक एंगल दिया है आपको, एक, एक, एक तरीक़ा बताया कि इस तरह से भी हम जज कर सकते हैं कि रोटेशन हो रही है और एक ही पॉइंट से दोनों चीज़ें रोटेट की गई हैं। ठीक है, ये एक था इसका क्वेश्चन। अच्छा, क्वेश्चन 2 को देखते हैं तो उसमें इन्होंने जो है वो हमें ये एक ट्रायंगल दे दिया है, सॉरी और इसके अगेंस्ट बना के मैंने पहले इसलिए रख लिया ताकि वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट हो सके, वरना वो बनाने बनाने में बहुत लंबी हो जाती है वीडियो। एक ट्रायंगल ये दे दिया ए, इसको जो है वो आपको जो है वो इनलार्ज करना है। अब इनलार्ज करने का मतलब बड़ा करना भी हो सकता है, मल्टीप्लाइड बाय टू किया, और पॉइंट ये है, इस पॉइंट से मल्टीप्लाई बाय टू किया है। तो उन्होंने यहाँ पे वेक्टर का इस्तेमाल सिखाया है कि एक वेक्टर है जो कि आप जज करें क्या है। तो हमने इस पॉइंट से इसको जज किया कि वो वेक्टर कितना है। क्या क्या कैसे पता चला कि ये वाला पॉइंट इस पॉइंट से दो ऊपर और एक दो तीन चार पाँच छः पीछे, तो माइनस सिक्स और टू, ये वेक्टर था। तो इस पॉइंट की बात हो रही है। तो ये देखिए मैंने यहाँ लिखा हुआ है। इस पॉइंट को देखा तो माइनस टू कॉमा टू था, क्योंकि x पीछे गया दो और y to ऊपर आया, तो माइनस टू और टू था। इस पॉइंट को देखा तो x six पीछे आया और वन नीचे आया, तो माइनस सिक्स और माइनस वन था। अब अगर इसको टू टाइम्स बड़ा करना है तो मल्टीप्लाई बाय टू कर लेंगे, तो हो जाएगा माइनस ट्वेल्व और माइनस टू। माइनस ट्वेल्व और माइनस टू, इस पॉइंट को अगर आप देखें तो यहाँ बन रहा है, बारह दफ़ा पीछे आना है और दो दफ़ा नीचे आना है। कहाँ से? यहाँ से। सब कुछ यहीं से होगा, ये तो आपको याद ही होगा ट्रांसफॉर्मेशन में जब हम इनलार्जमेंट करते हैं तो, तो किसी पॉइंट के रेफरेंस से इनलार्जमेंट होती है, ठीक है। यही तरह से ये पॉइंट सिक्स कॉमा टू था तो ये माइनस सिक्स कॉमा टू था तो माइनस ट्वेल्व कॉमा फोर होगा, तो ट्वेल्व पीछे आएगा इस पॉइंट से और फोर ऊपर जाएगा, तो ये बन रहा है ये पॉइंट। तो इनलार्जमेंट जो है उसमें वेक्टर का कैसे इस्तेमाल होता है ये दिखाया जा रहा है। अच्छा, इनलार्जमेंट बड़ा करने को भी कहेंगे और इनलार्जमेंट फ्रैक्शनल भी होती है, यानी छोटा भी हो रहा होता है इनलार्जमेंट में, और इवन इनलार्जमेंट माइनस में भी होती है। जब माइनस में इनलार्जमेंट होती है तो उसका उसकी डायरेक्शन ही बदल जाती है। यहाँ वेक्टर का फिर एक एक लुक, वेक्टर का एक इस्तेमाल कि वेक्टर भी ये बताता है कि जब नेगेटिव में आ, किसी वेक्टर की टर्म्स को कर दें तो वो उसका कन्वर्स हो जाता है, उस डायरेक्शन उसकी पलट जाती है। तो अगर इसको माइनस टू टाइम्स लार्ज करूँ तो फॉर एग्जांपल सिक्स और वन था, तो माइनस की वजह से ये हो जाएगा सिक्स और टू से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व हो जाएगा, और ये हो जाएगा टू, ट्वेल्व कॉमा टू। तो इस पॉइंट से ट्वेल्व कॉमा टू तलाश करें तो ट्वेल्व यूँ आगे जाएंगे और टू यूँ नीचे आएंगे, तो ये पॉइंट जाके मिलेगा आपको कहीं यहाँ पे ट्वेल्व कॉमा टू, और ये पॉइंट कहीं जाके मिलेगा आपको यहाँ पे, क्योंकि ये है माइनस टू कॉमा टू, तो ये हो जाएगा टू कॉमा माइनस टू, तो यानी फोर कॉमा माइनस फोर, तो फोर यूँ आगे जाएगा, फोर यूँ नीचे आएगा, तो ये पॉइंट बन जाएगा फोर कॉमा माइनस फोर। तो यूँ बज़ाहिर ये ट्रायंगल इस शक्ल का है, लेकिन माइनस में ट्रांसफॉर्मेशन होने की वजह से इसकी इसकी साइड्स बदल गई, इसका अपीयरेंस पलट गई। यही समझाना इससे मुराद थी, इसको आप करके देख सकते हैं। सिमिलरली ये एफ ऑफ एक्स के अंदर वैल्यूज़ पुट करें, एक्स की वन से लेकर ज़ीरो से लेकर सिक्स तक और वाई की वैल्यूज़ मालूम कीजिए। फिर एफ इनवर्स एक्स निकाल लीजिए, उसको निकालने का तरीक़ा मैंने दिखा दिया है कि वाई वाई की को पुट करके फिर सारी चीज़ें एक तरफ करके एक्स को अकेला कर दें, जैसा कि हमने यहाँ पे एक्स को अकेला कर दिया और एफ इनवर्स एक्स जो है minus two x upon x minus six हो गया। ये हमने पिछले चैप्टर में चैप्टर्स में किया हुआ है। इसके बाद आप इसमें भी वैल्यूज़ पुट करके देख लीजिए, एफ ऑफ एक्स में ये वैल्यूज़ पुट कर दीजिए, एफ इनवर्स एक्स में भी वैल्यूज़ पुट कर दीजिए, इन्होंने बताई हुई वैल्यूज़ कहाँ से कहाँ तक पुट करनी है, और इन वैल्यूज़ को पुट करके जो है वो ये एफ ऑफ एक्स की वैल्यूज़ बताई हुई हैं, ये एफ इनवर्स के लिए बताई हुई हैं, सेम ही बताई हुई हैं, ज़ीरो से सिक्स, ज़ीरो से सिक्स, एक्स की वैल्यू डाल के देख लें कि वाई की क्या वैल्यू आ रही है। और जब आप इसको प्लॉट करेंगे तो ऐसी दो लाइंस प्लॉट होंगी, और एक लाइन उन्होंने कहा y is equals to x plot कीजिए, जो कि ये लाइन होती है। अब बताइए आपको क्या नज़र आ रहा है, तो हमें नज़र आ रहा है reflection, y is equals to x के अगेंस्ट रिफ्लेक्शन है एक लाइन दूसरी लाइन की। सिमिलरली इन्होंने कहा अच्छा आप इसको प्लॉट करके देखिए, ये वाली, ये नज़र आ रहा है कि स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है कि इसमें एक्स अपॉन में कहीं नहीं आ रहा, तो स्ट्रेट लाइन का मतलब है ये दो लाइनें ऐसे बनेगी, एफ ऑफ एक्स की और एफ इनवर्स एक्स की, ये भी y is equals to x के अगेंस्ट रिफ्लेक्शन नज़र आ रही है हमें। तो ये कुछ चीज़ें समझानी चाहिए थी, क्वेश्चन फोर कंप्लीट नहीं है तो वो सॉल्व नहीं हो पाया, अदरवाइज़ बाकी सवालों में यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से वेक्टर्स का यूज़ किया जा रहा होता है, कहीं कहीं वेक्टर इस्तेमाल हो रहे होते हैं ट्रांसफॉर्मेशन में भी। ठीक है जी, तो ये कंप्लीट समझ लीजिए, इसको सॉल्व कर लीजिए। मैं जब तक अगली वीडियो बनाता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।